दोस्तो, SAP का यूज बहुत सारी कंपणी, MSS कंपणी यानि मल्टिनेशनल कंपणी में किया जाता है Infosys, Reliance, Hindustan Livers, MRF, Tata Motors और कई सारी MSS कंपणिया हैं जहाँ SAP का यूज किया जाता है कई सारे Institute आपको इन कोर्स करवाने के लिए 30,000 से लेकर 5,000,000 तक आपसे admission चार्ज करती है और आप admission ले लेते हैं सिर्फ एक अच्छी जोब पाने के लिए और ये Institute आपको ट्रेनिंग के बाद एक certificate प्रोवाइट करती है जो जोब दिलवाने में आपकी मदद करती है अच्छी जोब और सेलरी दिला दे तो क्या करें कि हमें अच्छी सेलरी भी मिले और सेपी सर्टिफिकेट भी मिले मेरी माने तो सबसे अच्छा short solution है जिससे आप आपका time और money दोनों से होगी आप graduation या post graduation के बाद एक AC company में जोब जोइन कर ले जहाँ SAP software का use किया जाता है ऐसा करने से होगा यूँ कि 1 year या 2 year के बाद आपको SAP की training भी company से मिल जाएगी सेलरी भी company से आपको मिली रही है और आप SAP के expert person बनने के साथ ही साथ आपको 1 year के बाद company से experience certificate भी मिल जाएगा और experience certificate मिलने के बाद एक अच्छी जोब पाने के लिए आप M&S company में apply कर सकते हैं अब आप कहेंगे sir graduation या post graduation के बाद SAP company में job जोइन करने के लिए और interview face करने के लिए भी तो SAP software का knowledge होना ज़रूरी है इसके लिए भी मेरा short solution है मेरे channel के videos आप उन videos को देखकर training ले सकते हैं और interview face कर सकते हैं और कोई भी question है तो comment box में पूछ सकते हैं और channel को subscribe कर ले उसे से आपको latest video के notification जो YouTube में upload करता हूँ आप तक पहुचेंगे जो आपकी फिल्ड में आपको और ज़्यादा expert बनाने में आपकी मदद करेंगे I hope कि यह video आपको पसन आए होगी मिलते हैं next video में तब तक के लिए जैहिए